Hi guys, welcome to another informational video. जैसा कि आप सबको पता है, MDU ने अपना पोर्टल खोल दिया। एडमिशन पोर्टल जो है कि है चार जुलाई से खुल गया था और बाईस तारीख तक खुला रहेगा। इसके बीच में आप अपना एडमिशन करवा सकते हैं। तो भाई कमेंट आ रहे थे एंट्रेंस टेस्ट कब होगा, एंट्रेंस टेस्ट बेस्ड प्रोग्राम्स कौन से हैं, कोर्सेज कौन से हैं जिसमें एंट्रेंस टेस्ट होगा, मेरिट लिस्ट वाले प्रोग्राम कौन से हैं और बी फार्मा के एडमिशन खुल गए या नहीं। तो भाई आज हम आज की वीडियो में बात करेंगे बी फार्मा के एडमिशन कब स्टार्ट होंगे और आपके कैसे एडमिशन होंगे, मेरिट लिस्ट कब लगेगी, जो आपका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा जो यूनिवर्सिटी लेवल कंडक्ट करवाएगी उसकी लिस्ट कब लगेगी, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिएंगे, उसके बारे में बात करेंगे आज की वीडियो में। तो सबसे पहले बात आती है बी फार्मा में एडमिशन कैसे होगा। तो आपका बी फार्मा में एडमिशन होगा ऑनलाइन कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के बेसिस पे, जो H S T E S Haryana state technical education society conduct करवाएगी। ये टेस्ट आपका अगस्त के हाफ में कंडक्ट करवाया जाएगा। इसके लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं एच एस टी ई एस की साइट पे जाके, वहाँ आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा पहले बी फार्मा वालों को, और बी टेक वालों को भी वहीं रजिस्ट्रेशन करना होगा। उसके बाद आपका टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, ऑनलाइन टेस्ट होगा, उसके बाद आपकी लिस्ट लगेगी, उसके बाद ही आपका एडमिशन होगा। ये सारा प्रोसेस अगस्त में करवाया जाएगा, मतलब आपका जो टेस्ट है वो अगस्त में करवाया जाएगा। बट रजिस्ट्रेशन अभी खुल चुके हैं, आप जाके वहाँ रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो गाइज़ उसके बाद बात आती है एकेडमिक मेरिट लिस्ट पे कौन सी, मतलब जो से प्रोग्राम है जो मेरिट लिस्ट पे एडमिशन होगा जिसमें आपका, उसमें सबसे पहले bachelor of computer application BCA, उसके बाद दोनों होटल मैनेजमेंट जो पाँच साल का भी है और जो चार साल का है, बैचलर डिग्री जो चार साल की है। उसके बाद है bachelor of tourism and travel management, उसके बाद है एम ए इकोनॉमिक्स, उसके बाद है M A public administration honours जो कि पाँच साल का प्रोग्राम आपका। ये इन सब के लिए आपको मेरिट बेस पर एडमिशन होगा इन सब पे। तो गाइज़ उसके बाद बात आती है जिस प्रोग्राम में आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा वो प्रोग्राम कौन से हैं, वो है M A English, master of fine art, M com, M S C math, M B A, L L B. तो इन प्रोग्राम के लिए आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा। साइड में इनकी डेट दे रखी है कब आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा। आपका एंट्रेंस टेस्ट तीन अगस्त को और चार अगस्त को होगा। उसकी टाइमिंग भी दे रखी है, टाइमिंग ऑफ एंट्रेंस टेस्ट, इसके हिसाब से आप जा सकते हैं। और भाई मैं तो यही कहूँगा उसमें चीटिंग मत करना एंट्रेंस टेस्ट में, क्योंकि इसमें भी आपकी यूएमसी बन सकती है और आपका एडमिशन कैंसिल हो सकता है। इसके बाद बात करते हैं रिजल्ट कब आएगा एंट्रेंस टेस्ट का। इसका रिजल्ट आएगा भाई आठ को अगस्त को और नौ अगस्त को। आठ अगस्त को उनका रिजल्ट आएगा जो तीन तारीख को पेपर देंगे, और चार अगस्त वाले जो पेपर देंगे उनका रिजल्ट आएगा नौ तारीख को। आप देख सकते हैं ये जो नोटिस है MDU ने ही निकाला है, इसके हिसाब से देख सकते हैं आप। तो उसके बाद सी पॉइंट में लिखा है list of programs for which admission will be made by H S T E S Haryana state technical education society, जिसके मतलब बेसिस पे एडमिशन होंगे आपके। जो कोर्सेज कौन से कौन से हैं उसमें पहले नंबर पे बी टेक ऑल डिसिप्लिन, उसके बाद B tech L double E T, उसके बाद B pharma, B pharma L double E T. इसका देख लेना भाई, मुझे पता नहीं एल डबल ई टी क्या होता है ये।
ये टेस्ट मतलब इन कोर्सेज में आपका एडमिशन जो है H S T E S जो है वो ऑनलाइन टेस्ट कंडक्ट करवाएगा, उसके बेसिस पे होगा। भाई अब बात करते हैं जो आप टेस्ट दोगे उसका मतलब लिस्ट कब लगेगी, जिसमें आपका नाम आया होगा, तो वो लिस्ट लगेगी दस अगस्त को। दस अगस्त के बाद आप जाके अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा सकते हैं, फ़ीस कटवा सकते हैं। तो इकतीस अगस्त को मतलब थर्टी वन अगस्त को आपके सारे एडमिशन बंद हो जाएंगे, सारा सब कुछ बंद हो जाएगा। उसके बाद आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी सितंबर से। नीचे कुछ नोट दिए गए हैं यूनिवर्सिटी के द्वारा, candidate are required to fill single form, मतलब आपको एक सिंगल ही फॉर्म फिल करना होगा अलग अलग प्रोग्राम्स के लिए। उसके बाद आप चेंजेस नहीं कर सकते उसमें कुछ जो भी मेंशनड है उनमें आप चेंजेस नहीं कर सकते। एक बार आपने फॉर्म सबमिट कर दिया तो उसके बाद, और 22 तारीख के बाद कोई भी डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा ऑनलाइन। उसके बाद फ़ी कटवानी होगी आपको, जो ऑनलाइन कटेगी वो फ़ी सारी। तो उसके बाद आपको जो फ़ीस रिसिप्ट मिलेगी उसको आपको अपने डिपार्टमेंट में जाके सबमिट करना होगा। अगर आप वो सबमिट नहीं करेंगे तो आपका एडमिशन वैलिड नहीं माना जाएगा, क्योंकि वहाँ जाके जो डिपार्टमेंट होगा वो आपका नंबर, वो आपका एडमिशन नंबर, वो आपका नाम अपने रजिस्टर में नोट डाउन करेंगे, उसके बाद आपकी क्लासेस लगेंगी मतलब। तो अब बात करते हैं भाई डॉक्यूमेंट कौन से कौन से चाहिएंगे आपको जो अपलोड करने होंगे, मतलब ऑनलाइन फॉर्म फिल करते टाइम जो आपको डॉक्यूमेंट चाहिएंगे वो है भाई टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, करेक्टर सर्टिफिकेट जो कि आपका स्कूल बना के देगा। उसके बाद कैटेगरी सर्टिफिकेट, अगर आपकी कोई रिजर्व कैटेगरी है लाइक एससी है या फिर दूसरी है, जनरल वालों को नहीं चाहिए हुए भाई ये। उसके बाद इनकम सर्टिफिकेट, अगर कहीं मांग रखा है तो आपको इनकम सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा जो कि एक अप्रैल दो हज़ार बाईस के बाद वाला होना चाहिए। हरियाणा रेजिडेंस सर्टिफिकेट है, डोमिसाइल जिसको बोलते हैं। उसके बाद अगर आपका कोई वेटेज है, मतलब कोई होता है जैसे रूरल सर्टिफिकेट हो गया, फिर कुछ और सर्टिफिकेट है जो आपको वेटेज दिलाएं, वो सर्टिफिकेट आपको चाहिए होंगे। उसके बाद गैप ईयर, अगर आपका कोई गैप है ट्वेल्थ के बाद, आप दो साल बाद एडमिशन ले रहे हैं तो वो आपको एक गैप ईयर सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, वो चाहिएगा आपको। इन सब की भाई जे पी ई जी फॉर्मेट में आपको अपलोड करने हैं, ये सब देख लेना भाई। बस यही था आज की वीडियो में, और कोई इन्फॉर्मेशनल वीडियो चाहिए हो तो आप अपना कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी ये सब जान सकें, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको आगे और ऐसी ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी। बेल आइकन दबा लेना भाई ज़रूर, नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे आपको। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।